इन दिनों आने वाली पश्चिमी हवाओं के चलते प्रदेश में दिन और रात के तापमान में बढ़ोतरी हो गई है। हल्की गर्मी महसूस हो रही है और रात में ठंड का जोर कम दिखाई पड़ रहा है। वैज्ञानिकों का कहना है कि अगले दो दिन तक इसी तरह एक से दो डिग्री दिन और रात के तापमान में बढ़ोतरी रहेगी। 26 तारीख से प्रदेश में बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। सात दिन तक शीतलहर से राहत भी रहेगी। पहले इंदौर, भोपाल, ग्वालियर, चंबल और उज्जैन जैसे संभागों में इसका ज़्यादा असर था। अब जबलपुर, सागर, रीवा, सतना समेत प्रदेश में रहेगा। बारिश होने से दिन में ठंडक बढ़ जाएगी, लेकिन रात में बादल रहने से तापमान में ज़्यादा गिरावट नहीं रहेगी। वहीं ईरान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान से पश्चिमी हवाएं उत्तर से होती हुई आती हैं। इन हवाओं में नमी होती है, इससे उत्तर में बर्फबारी होती है। वहीं मैदानी इलाकों में बादल छाने से बारिश होती है। इससे दिन के तापमान में गिरावट होती है, ठंड बढ़ती है, रात में पारा चढ़ जाता है। हवाओं के जाने के बाद दिन और रात के तापमान में गिरावट होती है। पश्चिम से आने वाली हवाओं के असर के कारण प्रदेश में दिन और रात का तापमान बढ़ता दिखाई दे रहा है। भोपाल और इंदौर समेत कुछ इलाकों में रात का पारा काफ़ी बढ़ गया है। इन इलाकों में दो डिग्री सेल्सियस तक की बढ़ोतरी हुई है। भोपाल और इंदौर में 11 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा हो गया है। पचमढ़ी एकमात्र ऐसा इलाका है जहां पर पारा चार डिग्री पर अटका हुआ है। बाकी पूरे प्रदेश में न्यूनतम तापमान पाँच डिग्री से अधिक मापा जा रहा है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.